सबसे पहले है millet mission Madhya Pradesh. Millet mission Madhya Pradesh अप्रैल 2000 अप्रैल 2022 से शुरू हुआ है, लेकिन धरातल रूप में कितना प्रभावी है वो आप सब लोग उससे अवगत होंगे। <laughs> तो बहुत ज़्यादा इससे अभी किसानों को लाभ तो नहीं मिल रहा है, लेकिन भविष्य में सरकार की योजना, अभी रिसेंटली एक स्कीम आई है रानी दुर्गावती मिलेट प्रोत्साहन योजना, तो हो सकता है कि कुछ इसमें किसानों को जो है बेनिफिट मिले। इसमें कहा गया है इस मिशन में कि 80 प्रतिशत जो है सब्सिडी में जो है किसानों को सीड जो है उपलब्ध कराया जाएगा। अभी ये प्रभावी रूप से जो है कहीं पे लागू नहीं हुआ है, लेकिन मिशन में ऐसा बोला गया है और शायद इस साल से ये लागू भी हो जाए। इसमें जो भी सीड है, माइनर मिलेट हो या तो जो मोटा अनाज हो या तो फिर और जो अन्य सीड है मिलेट के अंतर्गत। दूसरा हमारा जो है national food security mission. National food security mission और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट साथ में मिलकर काम करते हैं, तो ये लोग 100 परसेंट सब्सिडी में जो है किसानों को बीज उपलब्ध कराते हैं। तो ये दूसरा स्कीम है। राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना अंतर्गत भी बीज जो है उपलब्ध कराया जाता है। ये भी आत्मा और कृषि विभाग के थ्रू ही किसानों को डिस्ट्रीब्यूट होता है। आत्मा फ्रंट लाइन डेमोन्स्ट्रेशन, डेमोन्स्ट्रेशन के लिए कुछ किसानों को जो है बीज दिया जाता है आत्मा परियोजना अंतर्गत। आत्मा परियोजना अंतर्गत ही दो तीन पार्ट होते हैं। इसमें होता है बी टू ए, जिसमें ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है किसानों का, जिसमें ग्रुप ग्रुप करके उनका जो है ए, ए, एक ब्लॉक में जैसे चार एरिया डिवाइड करते हैं और ऐसा ग्रुप कर करके किसानों को जो है मिलेट के विषय में ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाता है। दूसरा है बी टू बी, जिसमें एक्सपोजर विजिट होता है स्टेट के अंदर में, जहां भी आ, मिलेट के ऊपर अच्छा आ, काम हो रहा है तो वहां पे आत्मा परियोजना अंतर्गत जो है एक्सपोजर विजिट कराया जाता है। फिर तीसरा चीज है इसमें B to C exposure visit outside state. तो अभी ज़्यादातर फोकस करते हैं हैदराबाद को, वहाँ पे जो इंस्टीट्यूट है वहाँ मिलेट के ऊपर अच्छा काम हो रहा है। तो किसानों को जो है इस साल हमारे यहाँ भी किसानों को, कुछ किसानों को हैदराबाद लेके गए थे आत्मा परियोजना से। लास्ट में है प्रधान प्रधानमंत्री formalisation of micro food processing enterprises scheme. ये स्कीम जो है हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट की तरफ से प्रोवाइड किया जा रहा है। इसमें जो है जितने हमारे खाने वाले जो चीज़ हैं, जो फसल अंतर्गत हैं, उसकी प्रोसेसिंग यूनिट के लिए सरकार ने 35 प्रतिशत जो है अनुदान इसमें जो है राशि रखी है। अगर एक लाख की मशीन लेते हैं तो पैंतीस हजार रुपये सब्सिडी आपको जो है सरकार देगी, 10% हितग्राही लगाएगा और इसका लाभ एसएचजी, एफपीओ और हितग्राही स्वयं ले सकता है। इसमें कोई सा भी प्रोसेसिंग यूनिट लगाएं, चाहे आप कुकीज़ के लगाएं, बिस्किट के लगाएं, या तो फिर आ, उसको आटा बनाने के लिए लगाएं, कोई सा भी मशीन लगाएं, आप आपको हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट में इसके लिए आवेदन करना पड़ेगा। इसके बेसिक डॉक्यूमेंट आपको वही आधार, आपका बैंक खाता और आपका जो इसका कोटेशन मशीन का, जिस मशीन के लिए आप कोटेशन, तो इसमें 10 लाख रुपए तक का आप सब्सिडी ले सकते हैं, लेकिन उसमें 35% ही सब्सिडी होगा। 10 लाख के अंदर की मशीन की 35% सब्सिडी होगा। तो ये स्कीम जो है हॉर्टिकल्चर के अंतर्गत आता है, ये, ये इसमें एग्रीकल्चर आत्मा का कोई रोल नहीं है। तो यही चीज़ें थी स्कीम के अंतर्गत में। और मिलेट के ऊपर में जैसे पैडी के ऊपर जितना फोकस किया जा रहा है, तो मिलेट के ऊपर वास्तविक में अभी उतना फोकस नहीं है सरकार का, विभागों का। आ, दूसरी चीज़ हो जाती है कि सिमिलर कार्यक्रम एक साथ चलते हैं, जो चैलेंजेस हैं वो मैं थोड़ा सा बता रहा हूँ गवर्नमेंट के साथ हम जब काम करते हैं तो तो सिमिलर कार्यक्रम एक साथ चलते हैं। जैसे सेम टाइम पे धान का भी फसल लगाया जाता है और कोदो कुटकी का भी फसल लगाया जाता है। तो आरईओ जो होते हैं, जो कृषि विस्तार अधिकारी होते हैं, वो एक एक आरईओ जो है 10 से 15 पंचायत देखता है। तो उतना कवर जो है वो फिर धान में करे या तो फिर दलहन के फसल में करे, तिलहन में करे, या तो फिर वो कोदो कुटकी में करे। तो इसमें बड़ा चैलेंजेस होता है कि किसानों तक जो है आ, सही समय पे जो है बीज या फिर जो जानकारी है वो नहीं पहुंच पाती। तो इसमें यह होता है कि इनके पास जो टारगेट है वो गिनती के होते हैं। जैसे पूरे ब्लॉक में दस हज़ार किसान हैं तो वो दस किसान के लिए ही पैकेट आते हैं, ऑलरेडी बीज निगम से उतने ही पैकेट आते हैं और वो बांटे जाते हैं। उसमें भी क्या होता है कि जो जरूरतमंद किसान है उसको वो नहीं मिलता, जो उनके पहुंच के हैं, जो उनके पहचान के हैं, वो उन्हीं को वो बीज बांट देंगे। तो ये एक चैलेंजेस है कि किसानों को जो है, जिस किसानों को जरूरत है एक्चुअल में बीज की, उन किसानों तक बीज जो है नहीं पहुंच पाती। तीसरा चीज, दूसरा चीज है कि समय पर बीज नहीं मिलते विभाग के बीज। आरईओ आएगा, हमको जानकारी देगा, एनजीओ एनजीओ के थ्रू भी किसानों को जो जानकारी जाती है कि अभी आप अपने ज़मीन पे कुछ मत बोना, हम आपको बीज देंगे, फ्री में बीज देंगे। लेकिन होता क्या है इसको, जिस बीज की बुआई हमको लास्ट जून, लास्ट वीक, जून का लास्ट वीक और जुलाई का फर्स्ट वीक में जिसकी बुआई करनी है, उसकी बुआई हम करते हैं जुलाई के आखिरी में, और उत्पादन में बहुत बड़ा अंतर है इसका। उत्पादन में भी शायद अंतर उसमें आएगा, क्योंकि हम जिस टाइम पे इसमें जो है उसकी मिल्किंग टाइम होती है कोदो की, जिस समय दूध भरने का समय होता है, तो हो सकता है कि एक महीना के गैप में जो उसको टेम्परेचर चाहिए सितंबर अक्टूबर का, वो चला जाता है नवंबर में। तो ये एक बड़ा इशू होता है उत्पादन में, और बीज न मिलने के कारण ये एक चैलेंजेस है।
किसान का जो बाहर के जो बीज हैं उन बीजों में जो है खरपतवार बहुत आता है। अभी हमने पिछले साल में ही हमने एक तिलहन का फसल मंगाया था, राम तिल का, वहाँ से मिला था सीड, और हमने लगाया था पैचेस में, अलग अलग पैचेस में। कुछ पैचेस में अमरबेल का बहुत प्रकोप हुआ, तो किसान बोले कि हम एक दो बार पहले भी ले चुके हैं यहाँ से बीज, तो उसमें जो है विश्वास जो है बाहर के बीज का जो एक विश्वास है किसानों का, वो टूटता है फिर इससे कि आपने जो बीज दिया था उसमें इतने सारे खरपतवार अलग से आ गए। तो वो एक चैलेंजेस है हमारे लिए। आ, जो शासकीय बीज हैं उसमें हंड्रेड परसेंट राशि पहले जमा करना है, और हम अभी हमारे यहाँ पे कोदो का रेट लगभग थर्टी थर्टी रुपीज़ पर के जी है यहाँ पे किसान हमें बेच रहे हैं। और लगभग फिर हम जब नए किसान चुनते हैं वो भी अपने एरिया से परिचित हैं कि तीस रुपया किलो पहले बीज मिलता है यहाँ पे। अब उनको हम बोलेंगे कि आप जो है विभाग के साथ जुड़िए और सत्तर रुपया से पचहत्तर रुपया किलो वहाँ पे आप बीज लीजिए। तो ये एक बड़ा चैलेंजेस होता है कि किसान कैसे जो तीस रुपये का बीज है उसको अस्सी रुपये में खरीदेगा। तो उस फिर हमें मदद करनी पड़ती है किसानों का। तो ये एक चैलेंजेस होता है कि जो हमारे टारगेट किसान हैं उन तक बीज मतलब उतना मात्रा में हम नहीं पहुँचा पाते। सरकार की जो स्कीम है वो लोगों के पहुंच से थोड़ा सा बाहर है, ये भी एक चैलेंजेस है कि लोग जो है उनको जानकारी नहीं मिल पाती, बहुत सारे इंटरनेट की फैसिलिटी उनके पास में नहीं होती, मोबाइल फ़ोन नहीं होते, मैसेज उन तक नहीं पहुंच पाती, तो ये भी एक चैलेंजेस है। जैसे उन्होंने विभाग के पोर्टल में डाल दिया कि तीन दिन में बीज मिलेगा, उनका एक स्पेशल शब्द है पहले आओ पहले पाओ योजना। <laughs> मतलब हाँ, मतलब दोनों डिपार्टमेंट में आप देखेंगे, एक है लॉटरी सिस्टम, लॉटरी सिस्टम तो पूरे वेबसाइट में चलता है कि आ सौ लोगों ने आवेदन किया है, लॉटरी की दिनांक ये है, आप उसमें अपना नाम देख सकते हैं। तो उसमें मनोबल किसान का टूटता है, फिर वो दूसरे बार आवेदन नहीं करता। एक बार आवेदन, अभी जैसे हमने स्प्रिंकलर ड्रिप के लिए आवेदन करवाया था किसानों को, उसमें दस किसानों का आवेदन करवाया, छह का ही नाम आया, चार वहीं के हैं। अब वो हमारे ऊपर बड़ा सवाल खड़ा हो जाता है कि अरे हमने भी तो आपको बराबर दस्तावेज दिए थे, फोटो दिए थे, आधार कार्ड दिए थे, इनका कैसे आ गया, आप हमारा कैसे नहीं आया। तो बीज में भी ऐसे ही होता है, बीज कभी-कभी आठ को देना होता है, लेकिन वो बोल देते हैं नहीं यार हमारे पास तो चार ही कोदों के पैकेट आए हैं। तो वहाँ पे थोड़ा चैलेंजिंग है गवर्नमेंट के साथ काम करने में। तो ये चैलेंजेस रहा मेरा, और बस मेरा इतना ही था। धन्यवाद। कुछ सवाल हो तो आप जरूर, मुझे पाँच मिनट है समय, मैडम ने पंद्रह मिनट ही बोला है, मैं दस मिनट में ख़त्म कर दिया।
Thank you Kishan.
हाँ, एक एक चीज, हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
मेरे पास एक सवाल है। जैसे आप बोल रहे थे कि बीज जब आता भी है तो डिले पे आता है, और क्योंकि उनको पता भी नहीं है कि कहाँ तक जाना है, कहाँ तक देना है, वो जो सबसे सामने जो पहले दिखेगा उनको दे देंगे।
हाँ बिल्कुल।
तो इसमें क्या एनजीओ का रोल बन जाता है कि उन सारे ऑफिसर्स या उन सारे फील्ड वर्कर्स से बात की जाए कि जब आपका ये आपका जो प्लान है साल का वो हमें पहले ही बता दो, हम उसके मुताबिक आपको पहले बता देंगे, एक महीना पहले बता देंगे कि आपको यहाँ आना है।
बिल्कुल।
वो बात हो सकती है कि वो बात नहीं हो पाती इनसे?
बात हो जाती है, बहुत बढ़िया बात होती है। इनकी हायरार्की भी मैं थोड़ा सा बताता हूँ। यहाँ पे होते हैं आरईओ ग्राम पंचायत लेवल में, रूरल एग्रीकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर।
हाँ।
तो वो आरईओ जो है यहाँ पे ग्राम पंचायत में वो आते हैं, तो उनसे हम मिल सकते हैं, उनका नंबर रख सकते हैं और उनसे पहले ही हम बात कर सकते हैं कि हमारे इतने किसान हैं, दस किसान हैं या पंद्रह किसान हैं जिनके लिए हमको बीज की ज़रूरत है और उनके ये दस्तावेज हैं। तो उनके दस्तावेज में जो है एक तो पट्टा आता है, पासबुक आता है, आधार कार्ड आता है उनका, और वो राशि वो हमको अगर हम हाँ पहले ही उनको थोड़ा सा बातचीत करके हम कन्विंस कर लें तो हो सकता है कि वो जो दूसरे गांव में देने वाले हैं वो इधर मिल सकता है।